अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संकर्मित हुई है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिंदगियों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आए है कि 21 सदी हिंदुस्तान की है कि इसका मार्ख एक ही है आत्म निर्भर भारत जब कोरोना संकट शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुतती है इस सताबदी की शुरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लालोजी एक्सपर्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाइचेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच भड़ चला यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष अवसंभव नहीं यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भग्वे इमारत पांच पिलर्स पर खड़ी होगी कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ बीस लाग करोर रुपिय का है यह पैकेज भारत की जीडिपी का करीब करीब दस परतिशत है बीस लाग करोर रुपिय का यह पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक, गरह उद्योक, हमारे लगू मंजोले उद्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजी विका का साधन है कलशे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत भ्यान से प्रेरित इस आर्थिक प्रेकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाइज चेन में बड़ी भूमी का निभाए साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो पशुपालक हो, हमारे मच्वारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपोर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों, कोरोना संगट ने हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है संकट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमान पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए भोकल बनना है साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान लोगडाउन फोर पुरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्वा आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा नई संकल्प सक्ति उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद